हाय फ्रेंड, आज मैं आपको ये दिखाऊंगा कि कोई भी पिस्टन में जो है पिस्टन रिंग का पोजीशन क्या होना चाहिए। तो ये हम आपको दिखा रहे हैं। इसमें जो ऐसे एक नंबर है तो ये जो है टॉप रिंग है, इसका जो कट पोजीशन होता है इस जगह पे होता है और दो नंबर का जो होता है उसके जस्ट अपोजिट रखा जाता है। और इसी तरह फिर तीसरे नंबर का जो है पिस्टन रिंग का पोजीशन जो है दोनों के बीच में रखा जाता है। उसके बाद फोर्थ नंबर का जस्ट उसी के अपोजिट थर्ड नंबर के से जस्ट अपोजिट जो है वो कट का निशान होता है। तो इस तरह से जो है पिस्टन रिंग का जो है हम लोग पिस्टन में पोजीशन रख रखते हैं, जिससे जो है जिस समय इंजन चलता है तो कंप्रेशन लीकेज होने की चांसेस जो है ना के बराबर हो। तो इस तरह से जो है पिस्टन रिंग का जो है पोजीशन पिस्टन में रखा जाता है कि जिससे जो है इंजन आराम से लोड लेके चले और कोई भी कंप्रेशन लीकेज होने की चांसेस ना हो, जिसके वजह से लोड लेने की प्रॉब्लम बढ़ जाए या लूब ऑयल कंजम्पशन यानी ब्लो बाई अधिक हो जाए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो कृपया इसको लाइक, सब्सक्राइब हो सके तो अपने दोस्तों, फ्रेंडों और टेक्नीशियन को भी इसको शेयर करें ताकि उन्हें भी इसकी जानकारी।